नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड यूपीपीसीएल की तरफ से एक अपडेट आपके सामने निकल के आ रही है, जो कि हमारे किसी भाई ने ये आरटीआई लगाया हुआ था। तो आप सभी के सामने मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ कि किस पोस्ट पे कितनी पोस्ट भर्तियाँ खाली हैं या पोस्ट खाली हैं, सीटें हैं। जैसे कि T G two, J E जो भी हमारी भर्तियाँ हैं उसमें कितनी सीटें अभी तक खाली हैं, सारा कुछ हम आप लोगों के सामने यहाँ पे बताने का प्रयास करेंगे। और आप सभी जो भी हमारे साथी देख रहे हैं वो सभी वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, जिससे कि आपको सारी जानकारी मिल सके। और ये Uttar Pradesh power corporation limited की तरफ से आप देख सकते हैं, शक्ति भवन लखनऊ, ये बीस नौ दो हज़ार चौबीस को ये आरटीआई हमारे किसी भाई ने जो है लगाया हुआ है, ठीक है, जो कि मैं नाम नहीं ले सकता हूँ, आप भी जानते हैं ये ठीक नहीं होता है। तो यहाँ पे कुछ चीज़ों को जो है हाइड किया जाता है, जो कि आप सभी जानते हैं, ये हम सभी के खिलाफ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो हमारी भर्ती है, यहाँ पे देखिए पूछा क्या है, विषय या सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत मांगी गई सूचना के संबंध में यहाँ पे जो उपयुक्त विषय या आरटीआई पोर्टल के माध्यम से इस कार्यालय को प्राप्त या आपके आवेदन पत्र की दिनांक दस आठ दो हज़ार चौबीस को इन्होंने जो है यहाँ पे फिल किया हुआ था, मतलब आरटीआई भेजा हुआ था। तो फाइनली उसका रिप्लाई 20 तारीख को अभी रिसेंटली आया हुआ है, कल के डेट में, ठीक है। तो मांगी गई सूचना के संबंध में निम्न अवगत, मतलब निम्नवत अवगत यहाँ पे कराने की बात की गई। सबसे पहले देखिए यहाँ पे मांगी गई सूचना में क्या बोला गया है जेई के लिए, ठीक है। तो यूपीपीसीएल जेई में कितना सीट वैकेंट है और एक्सपेक्टेड कब तक वैकेंसी आएगी, ये पूछा गया है। मतलब कहने का यह है कि यूपीपीसीएल जेई में अभी तक कितनी सीटें हैं और हमारी भर्ती कब तक आएगी, ये पूछा गया। तो देखिए यहाँ पे इन्होंने जो सूचना दिया है या बोला क्या है कि एक सात दो हज़ार चौबीस की स्थिति के अनुसार Uttar Pradesh power corporation limited में अवर अभियंता के कुल 403 एवं अवर अभियंता जनपद के जो है कुल 18 रिक्त हैं, मतलब जो पद हैं वो रिक्त हैं। एवं अन्य सूचना उत्तर प्रदेश सूचना का अधिकार नियमावली 2015 के नियम के अनुसार खा तीन के अनुसार प्रदान किया जाना नियमानुकूल नहीं है। कहने का मतलब ये होता है कि जो भर्ती कब तक आएगी ये कोई भी बताता नहीं है, चाहे जो भी आयोग हो, ठीक है। आपकी सीटों की संख्या बता देंगे लेकिन भर्ती कभी भी नहीं बताई जाती, ये ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे आ जाती है बात आपकी UPPCL TG2 technician grade two, ठीक है, जो इलेक्ट्रीशियन के बच्चे हैं। इसमें क्या बोला है कि यूपीपीसीएल TG2 में कितना सीट वैकेंट है और कब तक वैकेंसी आएगी। तो देखिए इन्होंने क्या बोला है कि एक सात दो हज़ार चौबीस के अंतर्गत स्थिति के अनुसार Uttar Pradesh power corporation limited में टेक्नीशियन विषय के रिक्त पदों की संख्या शून्य है। अब देख लीजिए आप लोग, बहुत ही मतलब इन्होंने जो है यहाँ पे एक चौंकाने वाली बात की है, जो कि Uttar Pradesh power corporation limited की नियमावली दो हज़ार पंद्रह पंद्रह के अंतर्गत जो है यह भी बताना सही नहीं है कि कब तक आएगी। तो आपकी जो सीटें हैं वो पूरी तरह से ख़त्म कर दी गई है, मतलब टी जी टू की पूरी सीटें ख़त्म कर दी गई हैं। ये आप समझ सकते हैं कि अगर ऐसी स्थिति रही तो टी जी टू की भर्ती भविष्य में भी देखने को नहीं मिलेगी। तो आप लोगों को इसके लिए जागरूक होना है। अभी आप लोगों ने देखा है कि हम लोगों ने जो है ट्यूबवेल ऑपरेटर के लिए कितना मेहनत किया और जाके फाइनली हम लोगों ने इस पर जीत हासिल कर ली है। तो आप लोगों को भी इसके लिए समझना होगा और हम जैसे टीचरों का साथ देना होगा। आने वाले समय में हम लोग भी आपका साथ देंगे, जिससे कि आपकी जो भर्ती शून्य की संख्या है इसको हम लोग क्या करें, इसको हज़ारों की संख्या में आपके सामने ला के दें। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि जो हमारी ट्यूबवेल ऑपरेटर भर्ती थी उसमें भी हम लोगों ने जब आरटीआई फिल किया था या जब हम लोग आयोग गए थे तो उन्होंने बोला था कि ट्यूबवेल का कोई काम ही नहीं, ट्यूबवेल की भर्ती हम लोग नहीं निकालेंगे। जो कि ट्यूबवेल ऑपरेटर में चाहे इलेक्ट्रीशियन का बच्चा हो, फिटर का हो, टर्नर का हो, कोई भी, मतलब आप आठ से दस ट्रेड के बच्चे उसमें एलिजिबल होते हैं। ये इलेक्ट्रीशियन का बच्चा देख रहा है तो ये ना सोचे कि हम ट्यूबवेल ऑपरेटर में नहीं जाएंगे, नहीं, सभी रहेंगे ट्यूबवेल ऑपरेटर में, ठीक है। तो उसमें भी आप लोग फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। तो जो भी बच्चा ट्यूबवेल ऑपरेटर में रहना चाहता है वो भी वहाँ से जुड़े। बाकी मैं यहाँ पे बात कर रहा था टी जी टू के लिए, तो इसके लिए आप सभी को हमारे साथ, हम सभी का साथ देना है। आने वाले समय में आप लोगों का हम भी साथ देंगे जिससे कि आपकी भर्ती आ सके। खैर ये चीज़ें हो चुकी। उसके बाद UPPCL की वैकेंसी में national institute institute of open schooling N I O S board से हाई स्कूल एंड इंटरमीडिएट और सिंगल सब्जेक्ट से pass other all subject UP board pass valid in valid और इनवैलिड क्या है। तो देखिए उत्तर प्रदेश अधिकार नियमावली 2015 के नियम संख्या फोर या फिर सेकंड खा दो के अनुसार सूचना प्रदान किया जाना नियमों को मतलब इसके बारे में भी ये नहीं बता सकते हैं, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे इन्होंने इस चीज़ को लेकर बोल दिया है कि हम इसकी जानकारी नहीं दे पाएंगे। लेकिन फाइनली हमारा जो हार्ट अटैक का जो टाइम बन रहा है या फिर हमें हार्ट अटैक जो दे रहा है वो टी जी टू का जीरो वैकेंसी दे रहा है। मतलब बोला जा रहा है कि आपकी जो संख्या है वो शून्य है, कोई भी सीटें इसमें आपको नहीं देखने को मिलेगी। तो ये फ्रेंड आप सभी को जागने की बात है। आप सभी जब तक जागेंगे नहीं, अपनी भर्ती को लेकर हक के लिए लड़ाई नहीं लड़ेंगे या फिर नहीं इसको आप आगे मुद्दा बनाएंगे या फिर आगे बढ़ेंगे, तब तक कुछ होने वाला नहीं है। वैसे भी आपकी भर्ती को लटका के लोग वैसे भी रखे हैं यूपी ट्रिपल एस सी कराने की और भी चीज़ों को लेकर ये आपको भ्रमित कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी आप इसके लिए जागरूक हैं। आप लोग अपना जो भी निर्णय होगा आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि क्या इस भर्ती को लेकर हम लोगों को आगे सोचना चाहिए या नहीं। और चैनल पर नए हैं तो अंतिम में आप सभी से कहना चाहेंगे कि आप लोग सब्सक्राइब लाइक शेयर कर लीजिएगा। So thank for watching and bye bye.